नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से अगर मान लिजी आपका अपनी किसी सिमकार्ड में काफी लमबे समय से ठीन से लेकर के पांच मन्स, ठीक है! अपने रिचार्ज नहीं किया था, इंबीस, इंडिउरोशन में आपने रिचार्ज किया था उसके बाद में आपका SIM card क्या हो गया बंद हो गया तो किसी भी company का हो किस प्रकार से चालू करना है सबसे पहले हम बात करेंगे के दिए Give me trick के बारे में उसके बाद में बताएंगे कि अगर वह ट्रीक काम नहीं करता है तो किस प्रकार से आपको SIM card फिर से open करना है जिससे आपको वही pack वही सब चीज़ें ठीके आपका नंबर सेम वही सब चीज़ें कस प्रकार से आपको मिल सकती है सबके बारे में डीटेल से बात करने वाले हैं तो चलिए आज की ये कमाल की वीडियो सुरू करें करें केरिये डेलब ड्यूटिव चैनल को और इस बेल आइकन पर क्लिक करके आल वाला आपसन सेलेट कर ले ताकि आपको सभी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो को हो जाएगा और आप चालू भी करा लेंगे फिर से अगर आप यही गलती दो राएंगे तो आपका SIM card फिर से बंद हो जाएगा और आप कहेंगे कि वही मेरा SIM card फिर से बंद पड़ गया तो इससे अच्छा है कि सबसे पहले हम जान लेते हैं कि SIM card आखिर इस प्रकार के बंद के होते हैं फिर जानेंगे trick उसके बाद में trick नहीं काम करता तो क्या करना पड़ेगा वो जानेंगे ठीक है तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि reason क्या है जो रिचार्ज करवाते हैं वो जार्ज जार्ज त्री मंद का करवाते हैं ठीक है तीन मंद का ठीक है और एक बात आपने notice किया होगा कि जो मतब मेरा अगर मान लिजे एक phone है उसमें दो SIM card लगे हुए है एक जियो और एयर टेल ठीक है अब मान लिजे मेरको किसी दिन लगता है कि मेरको इस समय थ्री मंद वाला जो रिचार्ज है अब तो बहुत सारे लोग एक एक साल का करवा देते हैं ठीक है रिचार्ज और उसका जो आपके साल के भी रख देते हैं तो ऐसी गलतिया आप बिल्कुल मत करिएगा आपको बताते हैं क्या क्या चीजे कैसे कैसे करना है ठीक है तो यही रीजन होता है आपके SIM card बंद होने का आप उसमें रिचार्ज नहीं करते कोई activity नहीं करते इसके बाद में आपका SIM card वो धीर रीजन है बंद होने का अब आपको इस रीजन को कैसे solve करना है वह आपको बता देते हैं इस रीजन को आप solve करने के लिए क्या कर सकते हैं जैसे कि मालेजी हम जीओ और एयर टेल का SIM card यूज करते हैं और यहां पर अभी सबसे पहले आपर देख लिजे कि कि किसका network अच्छा आप करवाना चाहिए एक एक साल वाला बहुत सारे लोग आप करवाने लगे हैं तो वह भी लोग करवा सकते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं करवा लीजिए लेकिन जो second वाला आपका SIM card है एयर टेल उस पर भी आप ध्यान रखिए ठीक है उस पर ध्यान रखिए कैसे ध्यान करिए ठीक है तो आपका क्या होगा वो SIM card running में रहेगा वो SIM card आपका बंद नहीं होगा ठीक है इस प्रकार के इस प्रक्रिया को आप जारी रख सकते हैं बहुत इंप्रेंट जान करें ध्यान रखिए और वीडियो को लाइक करिएगा ताकि इसी तरीके से information वाली वीडियो और भी आपके साथ सेर कराएं तो चलिए बात कर लेते हैं ट्रिक के बारे में कि ट्रिक की साहता से कैसे इस प्रकार के SIM card को चालो किया जाए बट यहां पर एक बात आपको ध्यान देनी है कि यहां पर हर एक company के SIM card में ट्रिक अजमाने का तरीका अलग-अलग है तो यहां प सबसे पहले हम बात करेंगे सिम-card के बारे में अगर आपने रीचार्ज नहीं किया था सिम-card में काफी लंबे टाइम से बंद हो गया तो कैसे चालो करना है ठीक है तो इस प्रकार की सृतिय में आपको सबसे पहले अपने जो रिलेटिव हैं जो भी आपके दोस्त हैं उनकी जो भी है ठीक है सभी कंपनियों का वन नाइन एटी है और थो आप ब्येसनेल का पंदर ठीक है पंदर जीरो तीन है इसको अब ध्यान रखिएगा ठीक है तो कस्टमर केर को कॉल करिएगा उसके बाद में अब आपको उनसे बोलना कि यही मेरा नंबर है जो भी आपका सिम- ना करने के वज़ा से बंद हुआ है उसको आप बता देजेगा ठीक है नंबर आप बताएंगे और उनसे यह जानने का प्रयाज करिए यह जो सिम-कार्ड है वहां से एक्टिवेट है या फिर नहीं ठीक है तो वह अगर बोलते हैं हमारे तरफ से सर्वी सर्विस आपके लि चालो करना मतलब अगर आपका यह लागू नहीं होता तो क्या करना है वही प्रॉसेस हम आपको भी बताएंगे इंड में ठीक है जातर केस में रहता है ठीक है उसके बाद में आपको बोलेंगे रिचार्ज आप कर सकते हैं चालो हो जाएगा उसके बाद में आप फुल टाक आप समझते होंगे जिसमें जातर चीजें अनलिम्टेड होती हैं इस प्रकार की चीजें जिस चोट की 199 से सुरू होता है कुछ कंपनियों का और भी ज्यादा हो सकता है देख लिजेगा और फुल टाक टाइम आप बोलेंगे कुछ लोगों से तो वह भी आपको हिल्प कर द के साफ di pas order नव गैप अगर आपने रिखार कर्के रख़ा है तो उसके बाद में जो भी आपका प्रोफाइल होता है जो भी आपका नंबर होता है वहाँ देखने लगता है अगर registration करके रखा होगा तभी यह process आपको देखने को मिलेगा नहीं तो क्या करना है वो भी आपको बता देंगे ठीक है तो वहाँ पर आप click करेंगे वहाँ पर email ID आपका देखने को मिलेगा सबसे नीचे email ID को आप एक बार अपडेट कर लिजेगा ठीक है और अगर आप यहां से नहीं कर पा रहे हैं अपने registration वाले में नहीं करके रखा है तो आप customer के और को फिल से call करिएगा दो दिन के बाद हो सकता है तो आप अपना email ID बता दीजेगा जो भी आप यूज करते हों उनको आप बता दीजेगा भाई मेरे जो नंबर है मेरा जो बंद हुआ है इसमें email ID कर दीजी तो वहां से अपडेट कर देंगे तो जब आपका email ID अपडेट हो जाएगा और आपका रिचार्ज भी हो जाएगा तो आई मतलब की लगबग एक दिन के बाद अवी हो सकता है दो तीन गंटे बाद आपका SIM बनाई थी और काफी लोगों को यह चीजे मैंने बताया भी था और यह बाते उनके उपर लागू हुई और उनने हमको कमेंट करके भी बताया था तो क्या है चीजे क्या है ट्रिक उसको आप ध्यान रखिए सबसे पहले आपको कॉल करना है जियो ऑफिस में ठीके जो भी न देखके बताये कि आपकी तरब से सभी सर्विस चालू है मेरे इस नंबर पर याफिन नहीं जो भी नंबर आप बता दीजेगा तो आपको बता देंगे ठीके तो अगर बोलते हैं सर्विस चालू है आप रिचार्ज करेंगे आपका सिम कार्ड चालू हो जाएगा कभी-कभ लोग अपना जो प्ले स्टोर है वहां से माइजियो अप्लिकेशन इस्टाल करें रखते हैं अपना नंबर डालके रखते हैं ठीक है तो उसको माइजियो का अप्लिकेशन है उससे आप ओपन करिएगा उसके बाद में वहां पर सबसे उपर आपको थ्री डॉट देखने को 3D पर KLIK करेंगे उसके बाद में जो आपका नाम होगा जिसके दो सीम यहई हो देखने को मिलेगा उस पर तो यह सा डाल करके आप उसको अपडेट कर लिजेगा उसके बाद में आप देखेंगे नेश्ट डे आपका चालू हो जाएगा अगर आपका नहीं चालू होता तो नेश्ट आपको प्रॉसेस बताएंगे क्या करना है लेकिन 95% चांस है चालू हो जाएगा अब बात कर लेते का उनसे बता दिजे कि मेरा वी याई का नंबर है काफी लोगों को अभी पता नहीं है मैं कितनी बार बता चुका हूं ठीक है मतलं वोडा फोन आइडिया 198 पर कॉल करना का उनको बता दीजे मेरा नंबर है ठीक है प्या जानने का काफी दिनों से अभी यह बंद हो गया है क यह वाले process में तो आप यही जानने का प्रयाज करिए अगर वहां से सभी चीज़े एक्टिवेट रहेंगी तो आपको भी यही काम करना है आपको एक full time वाला recharge करना है full time का recharge का मनिया आपको मतलब बताया जिसमें unlimited चीज़े आपको मिलती हूं 199 का हो सकता है इसके उपर का भी हो सकता है ठीक है तो इस तरीके की चीज़े हो सकती है तो आप full time वाला recharge करिएगा आप भी और अगर आप भी वी आई का जो अप्लिकेशन है इस्टॉल करके रखे हैं तो एक बार आप वी आई का अप्लिकेशन में जाएंगे यहां पर आप द आपका नंबर सबसे उपर आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद में आपको क्या करना है जो भी आपका alternative नंबर है जो भी email है वहाँ पर डाल करके उसको प्रजिस्टर कर दीजिए ठीक है नहीं है तो आप कर लीजिए अगर है तो उसको आप अपडेट कर लीजिए ठ है और बाकी मेरे SIM card में देखने को नहीं मिला कुछ लोगों ने comment करके पूछा था तो मैं सुचा आपको बता जेता अब बात कर लेक्ते हैं वालों का process सेम उसी तरीके से है जिस तरीके से मैं आपको बताया वालों को सिंपल सा यही काम करना है आप सबसे पहले इसमें तो ब SIM card को मतलब की network company को उसमें सब मतलब की SIM card का network है जहां से वो चल रहा है तो उसमें अपडेट होई है तो उसके बाद में अगर वो बंद रहती है तो चालू हो जाती है ठीक है इसलिए मैं आपको बार बार अपडेट करने की बात करता हूं लेकिन वाले क्या करेंगे थोड़ आपका trick काम नहीं करता तो आपको क्या करना होगा ठीक है सब का end point अब आपको बताने वाले जैसे मालीजे आपका trick कोई नहीं काम करता तब आपको क्या करने वाले हैं मतलब क्या करना चाहिए तो trick अगर आपका यह सब नहीं काम करता तो simple सा बहुत easy process है जिसके नाम पर SIM card ह है ठीक है मालीजे मेरे नाम पर SIM card है तो मैं अपना ID proof लोगा और मैं ठीक है मेरा ID मैं जाओंगा जहां से SIM card open होता है जो SIM card reactivate करते हैं उनके पास जाओंगा और उनसे आप बोल दीजेगा जहां पर आप आप जाएंगे अपना ID proof लेके जाएगा और आप चले जाएगा मात्म में जो भी आपने रिचार्स किया था जो भाएक में आपको मैंने बताया ठीक है वो रिचार्ज्स जो भी आपने किया था सभी डाटा था अगर मालेज़ी इस से पहले भी तो वह वह नहीं दो सबहुंद कर सकते हैं और सबी चीज़े जो एक भी रूपया आपका उस अगर नंबर के मतब कुछ नंबर में था उस सीम कार्ड में था तो रियक्टिवेट करवाने के बाद भी वही पैसा जो भी है वो सब आपको मिल जाएगा ठीके कोई आपको घबडाने के बात नहीं है अगर कोई भी ट्रिक नहीं काम कर रहा है तो और आप अपना सिम कार चालू कर बाड़ेंगे अगर आपका चालू हो जाता है एक सिरा सप्टेमेंट देर बताएगा और उसे तरीके से खमाल की वीडियो लिए चैनल को स्ब्सक्राइब करेंगें और विद्धे निटयूटियों अप्ल करेंगें ठीक है किसी भी थाइप झाहिजर बीक करेआ है